अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं sabudana vada और ये बहुत ही इजी एंड टेस्टी बनता है। फॉक की मदद से भी मैं आपको करके दिखा रही हूँ कि कितना Crispy है और जितना बाहर से Crispy है अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। कुछ रेसिपीज़ में ये अंदर से वाइट या कच्चे जैसा रह जाता है, तो इस परफेक्ट रेसिपी के लिए मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करूँगी। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए रेसिपी को देखते हैं। सबसे पहले हम साबूदाना को रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कप के करीब साबूदाना ली थी और इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी कि इसका एक्स्ट्रा स्टार्च जो रहेगा वो निकल जाए। और इसे मैंने दो बार दो पानी से अच्छे से वॉश की। उसके बाद में मैं इसे आधे घंटे के लिए पानी डालकर रख दूँगी। आप चाहे तो वन आवर के लिए भी रख सकते हैं, पर इससे ज़्यादा मत रखिएगा वरना ये बहुत ही चिपचिप बन जाता है। हाफ़ आवर हो चुका था तो मैंने सारे पानी जो इसके अंदर था उसे स्टेन कर ली और स्टेन करने के साथ साथ मैंने थोड़ा सा पानी छिड़क कर और इसे ढक कर चार से पाँच घंटे के लिए रख दी थी। चार से पाँच घंटे हो चुके हैं तो हमारा साबूदाना भी एकदम खिला खिला और मोतियों की तरह बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए और मैश कर ली थी मैंने तो पोटैटो। और देखिए आप ज़्यादा पोटैटो को बॉईल मत कीजिएगा क्योंकि इससे वड़ा बनाते टाइम हमारा बैटर हाथ पर चिपकता है। और उसके बाद में हम डालेंगे ज़ीरा। यहाँ पर मैंने टू टीस्पून के करीब ऐड की थी। और उसके बाद में डालेंगे ग्रीन चिल्ली एंड कोरिएंडर और लास्ट में हम डाल देंगे हमारे पीनट्स। पीनट्स को हमें पहले रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करने के बाद में इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। इससे क्या होता है कि जो हमारा वड़ा बनेगा वो उसको बाइंडिंग में मदद मिलेगी। लास्ट में हम ऐड करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग एंड इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे एंड then vada banana start करेंगे। अब आप लोग देख सकते हैं कि कितना परफेक्टली मतलब इसका जो बैटर है एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है, क्योंकि ये बिल्कुल भी हाथों पर चिपक नहीं रहा है। तो ऐसा आप जब बॉईल आलू करेंगे ना उस वक्त आप क्या करिएगा, उसे ज़्यादा ओवर कुक मत कर लीजिएगा। और जो पीनट्स भी रहेंगे वो भी हमारे बाइंडिंग में मदद करेंगे। तो इस तरीके से आप पहले बॉल का शेप कर लीजिएगा और उसके बाद में ऊपर के हाथ को कॉन्केव करके ऐसे वड़े का शेप दे दीजिएगा। हमारे वड़ा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और इस तरीके से आप वन बाय वन करके सारे बैटर के बना लीजिए। जब हम इसे मोटा बनाएंगे तो ये एक वड़े का शेप रहेगा और जब हम इसे एकदम पतला बनाएंगे तो ये टिक्की का रहेगा। तो ये दोनों भी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। इनफैक्ट मुझे तो टिक्की ज़्यादा पसंद है। जो शेप में और जैसे पसंद हो आप वैसे ही बनाइएगा। ऑयल हमारा गर्म हो चुका था तो मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम पर रख दी और वन बाय वन करके सारे वड़ा ऐड करूँगी। तो देखिए बिल्कुल भी टूटे नहीं हैं ऑयल में डालने से हमारे जो वड़ा थे वो। और हम इसे गोल्डन ब्राउन या फिर एकदम लाइट ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे। मैं डार्क ब्राउन होने तक इसे थोड़ा फ्राई करती हूँ।
सारे वड़ा बिल्कुल बनकर रेडी हो चुके हैं तो आपको जैसे पसंद हो लाइक ग्रीन चटनी, पुदीने की चटनी या सॉस, उसके साथ आप इसे सर्व कीजिएगा। ये बहुत इजी एंड बहुत टेस्टी बनते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ मैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।